भारत में सुन रहे हैं कि महाराष्ट्र के बाद गुजरात में कोरोना से संक्रमित लोगों की संख्या सबसे अधिक हो गई है। बहुत विस्फोटक रूप से वहाँ पर संक्रमण फैल रहा है। क्या आपने इसका कारण जानने की कोशिश करी? प्रधानमंत्री कहते हैं कि कोरोना के भारत आने के पहले यहाँ स्क्रीनिंग शुरू हो गई थी। कोरोना का पहला केस आया 30 जनवरी को भारत में, मालूम पड़ा। उसके करीब एक महीने के बाद में 24 फरवरी को प्रधानमंत्री नमस्ते ट्रंप कार्यक्रम कर रहे हैं अहमदाबाद में। लाखों लोग आए, कितनों की स्क्रीनिंग हुई? और आज ये स्थिति हो गई, अहमदाबाद के कमिश्नर ने कहा है कि मई के अंत तक आठ लाख लोग कोरोना से संक्रमित हो सकते हैं। जमातियों के खिलाफ बहुत अभियान चलाया सरकार के प्रतिनिधियों ने और गोदी मीडिया के बिके हुए पत्रकारों ने नफरत फैलाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। कितने झूठे समाचार और झूठे वीडियो भी आए, परंतु आज किसी की हिम्मत नहीं है कि कोई ये कहे ये मीडिया ये मीडिया हाउस जितने हैं बिके हुए पत्तलकार जो हैं, इनमें किसी में हिम्मत नहीं है कोई ये कहे कि ये जो नमस्ते ट्रंप कार्यक्रम, क्या कार्यक्रम था? भारत के प्रधानमंत्री अमेरिका के राष्ट्रपति के लिए भारत में वोट मांग रहे हैं। उस वजह से आज गुजरात में और इस शहर में ये विस्फोटक स्थिति हो गई, पर इनके मुंह में दही जम गई है, किसी की बोलने की हिम्मत नहीं है। जमीर बिक चुका है इन पत्रकारों का। ये पत्रकार असल में कलंक हैं पत्रकार के नाम पर। मुझको तो समझ नहीं आता कि सच में इनको रात को नींद कैसे आती होगी। क्या कभी इनका कलेजा कचोटता नहीं है?